Hello everyone, welcome back to the video. आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सबसे कॉमन क्वेश्चन जो अभी इस मंथ में, जुलाई के मंथ में आप लोगों को आता है, that is sir Half Yearly का प्रिपरेशन कैसे करें, राइट? तो इस डाउट का सॉल्यूशन बहुत सिंपल है। <laughs> देखो, how to prepare के बारे में अगर हम लोग बात करें बच्चों, तो देखो साइंस का प्रिपरेशन करना it's very simple. अब आप लोगों को मैं अगर बताऊं बच्चों कि साइंस जो है, ओके, इसमें जो हाफ ईयरली का सिलेबस होता है it is almost 50% of the complete syllabus. Okay, बहुत सारे स्कूल्स में मोर देन 50% भी आता है, बट एक रफ आप लोगों को मैं आइडिया देने वाला हूं इस क्लास में कि कौन से टॉपिक्स यूजुअली आते हैं। अगर आपके स्कूल ने डिस्क्लोज कर दिया तो वेरी गुड, अगर नहीं किया है तो भी कोई बात नहीं। इन चैप्टर्स का प्रिपरेशन अगर आप अच्छे से करते हो, जो स्टेप्स मैं बताने वाला हूं उसके थ्रू, तो आप लोगों का बच्चों ये हाफ ईयरली बहुत अच्छा जाएगा, will score maximum in this particular half yearly exam. अब अगर मैं बता दूं बच्चों, जो बच्चे मेरी क्लास में पहली बार आ रहे हैं या ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं, my name is Akshay Kumar Upadhyay, I am your science educator बच्चों। I have mentored more than 1 lakh students in the last 7 years of teaching and we have produced students बच्चों जिन्होंने 100 आउट ऑफ 100 स्कोर किए in their board examinations and proven results है, राइट? और आप लोगों के लिए ना मैं पहले बता दूं कि प्रिपरेशन करने के लिए we have, uh, launched a batch also बच्चों, that is achieve class 9 and achieve class 10। तो जो भी बच्चे class 9 या class 10 में है बच्चों, तो achieve class 9 is for class 9 learners, okay, जिसमें, uh, अगर आप देखो तो it's a complete course, एक मास्टर कोर्स है बच्चों, जिसमें 792 hours of interactive live classes होने वाली है। For class 9 I will be teaching you science बच्चों, Ankana ma'am would be taking SST and Rafiq sir would be taking mathematics. इसमें pre and post class activity, 792 hours of live classes, 24/7 doubt solve, uh, doubt solving sessions होंगे बच्चों। एंड then उसके बाद में आपको 64 प्लस ई बुक्स देखने मिलने वाले, 1600 से ज्यादा एनिमेटेड वीडियोस देखने मिल रहे हैं। और इवन आप class 10 के लिए अगर आप देखो तो 2300 से ज्यादा आप लोगों को एनिमेटेड वीडियोस देखने मिलेंगे, 80 से ज्यादा ई बुक्स है, 24/7 आपके डाउट सॉल्विंग है, 792 आवर्स ऑफ क्लास आप लोगों को देखने मिलेगा लाइव क्लास। अब इतनी सारी चीजें आप लोगों को यहीं पे मिल जाएगी बच्चों, तो मैक्सिमम चीजें आपके कोर्स से ही कंप्लीट हो जाएंगी अगर आप कोर्स में आते हो तो, ओके। बट अभी भी स्टिल बच्चे स्केप्टिकल है सर कि कैसे करें कैसे करें, बहुत टेंशन है हाफ ईयर लगा, तो हाफ ईयर लगा एक one stop solution would be Lakshya batch, okay, for class 10 and achieve batch for class 9। अब एक और चीज अगर मैं आप लोगों को बताऊं बच्चों, ओके, कि अगर आप आते हो ऐप पर बच्चों, तो what you can get is, आपको पहले तो Embibe Simple अगर आप सब्सक्राइब करते हो तो आपको ये बैचेस मिल जाएंगे, ओके, जिसमें आपको ऑल लर्निंग गोल्स मिलते हैं। ऐसा नहीं कि आपने class 9 के लिए या class 10 के लिए सब्सक्रिप्शन बाय किया, आपने Embibe Simple को सब्सक्राइब किया है, तो इसका मतलब आपका लाइफ सिंपल है। इसका मतलब क्या है बच्चों कि आपको Embibe के सभी ऐप्स का सब्सक्रिप्शन मिल जाता है, जैसे लर्निंग आउटकम्स है, लेंस है, लैब एक्सपेरिमेंट्स है, Embibe for parents, brain apps, फ्रॉजीबीटा, सबका सब्सक्रिप्शन मिलता है। साथ में आपको क्या मिलता है बच्चों, Embibe लर्न का ऑप्शन मिलता है, जिसमें 70,000 plus video lesson and 2,000 plus e books देखने मिलते हैं।
Doubt resolution 24/7, right? Live classes daily 60 plus live classes platform पे होती है बच्चों, इंटरेक्टिव कोबोलेसन से आप पढ़ते हो। एंड सब्सक्रिप्शन कितने हैं बच्चों? तो it is 1 month subscription will cost you 699, and if you go with 3 month subscription it will cost you 599 per month. And बच्चों अगर आप कोड यूज करते हो अनलॉक 20 बिफोर सेवनटीन्थ ऑफ जुलाई तो आप लोगों को मिलेगा 20% का डिस्काउंट। और याद रखना आपका जो, अ, कोर्स स्टार्ट हो रहा है वो भी सेवनटीन्थ ऑफ जुलाई को, मतलब कल होने वाला है, राइट? तो पहले ले लो, बेटर होगा। अब बात करते हैं आज के टॉपिक के बारे में। तो देखो पहली बात यह है कि अगर आपको, अ, समझना है पहले, ओके, कि हाफ ईयरली को तोड़ना है तो आपको पहले पता होना चाहिए कि जो मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन होता है it is quite equally distributed. Okay, मैं हमेशा बोलता हूँ बच्चों इसको आप ऐसे देख सकते हो कि ये आपका फिजिक्स केमिस्ट्री का पार्ट है, ये बायोलॉजी का पार्ट है, ये फिजिक्स का पार्ट है, एंड, uh, ये भी फिजिक्स का पार्ट है, और ये आपका एनवायरमेंटल साइंस वाला पार्ट होता है। ओके, मैं बोलता हूँ ईवीएस है। ओके, मैं उसको अलग से रखता हूँ। बहुत लोग बोलते हैं सर उसको बायोलॉजी में इंक्लूड करो, नहीं, ईवीएस अपना अलग है, ठीक है। अगर बोर्ड्स के हिसाब से देखा जाए तो 25, 25, 25, 25 ऐसा आता है। अब बच्चे बोले सर यहाँ तो 12 13 है, बेटा ये दोनों फिजिक्स है तो 25 आता है। तो क्या हाफ ईयरली में भी same pattern, uh, is been followed, ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं तो बच्चों मोस्टली यस, ओके, कि फिजिक्स केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी का जो ओवरऑल वेटेज होता है फॉर हाफ ईयरली एग्जाम्स वो भी स्कूल वाले सेम रखते हैं। अब ये स्कूल वालों के हाथ में, ये बोर्ड से नहीं आता, ये आप लोगों को पता है, right. So half yearly exams का जो पैटर्न होता है बच्चों it is 25, 25, 25 and then 5 for आपके नेचुरल रिसोर्सेज वाला पार्ट है। तो बेसिकली परसेंटेज वही डिस्ट्रीब्यूशन है आप लोगों को, अगर देखा जाए तो 33, 33% आपको देना है, uh, ओवरऑल, है ना, for physics also, chemistry also, biology also, ठीक है। सो, uh, इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है पहले तो, तो इतना तो पता है कि आपको सिर्फ फिजिक्स अच्छे से नहीं पढ़ना है, सिर्फ केमिस्ट्री अच्छे से नहीं पढ़ना है, सिर्फ बायोलॉजी अच्छे से नहीं पढ़ना, आपको सब कुछ अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। अब अच्छी चीज ये है कि सिलेबस अलग हो, ओके, बायोलॉजी का नंबर अलग है, केमिस्ट्री का नंबर अलग है एंड फिजिक्स का नंबर अलग होता है। याद रख लेना, नंबर ऑफ चैप्टर्स डिफरेंट होता है, वॉल्यूम ऑफ चैप्टर डिफरेंट होता है, तो आपका फायदा हो जाता है कहीं कहीं पे, ओके, जहां पे मार्क्स ज्यादा हो और चैप्टर्स कम हो। चलो वो भी देखेंगे। अब पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि आपका जो स्टडी सेक्शन होता है उसको डिवाइड करते हैं पांच सेक्शंस के अंदर, अगर आपको पता है, section A, section B, section C, section D और सेक्शन ई। ओके, स्कूल वाले most of the schools okay prefer करते हैं इसी पैटर्न को जब वो हाफ ईयरली को भी बनाते हैं तो। ओके, मार्क्स नहीं बोल रहा हूं, पैटर्न बोल रहा हूं, section wise, MCQ, short answer type, short answer type 2, आ, मतलब थोड़े लॉन्ग होते हैं वो, long answer type and source based या केस बेस्ड क्वेश्चंस, या फिर बोल सकते हैं इनमें बहुत सारे इसमें कंपिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस। ओके, तो बेसिकली आपको याद रखना है सेक्शन वाइज प्रिपरेशन करना है पहला। दूसरी चीज अगर बात करें बच्चों, कौन से चैप्टर्स आते हैं। अब अगर आप स्क्रीन पर देखो बच्चों तो आप लोग चैप्टर्स देख सकते हो। केमिकल सब्सटेंसेस मतलब, अ, केमिस्ट्री में अगर आप देखो बच्चों तो जो चैप्टर्स यूजुअली पूछे जाते हैं that is chemical reactions and equation, acid base and salt and metals and non metals in some cases. ये थोड़ा सा स्केप्टिकल होता है बच्चों, याद रख लेना, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स सभी टाइम पे पूछते हैं, ऐसा जरूरी नहीं है हाफ ईयरली में। कुछ schools metals and non metals को इंक्लूड कर देते हैं, but usually chemical reactions and equation and acid base and salt एक ही होता है। I hope it is clear. ये पहला हो गया।
दूसरा, अगर हम लोग बात करें वर्ल्ड ऑफ लिविंग मतलब बायोलॉजी के बारे में, तो बच्चों इसमें कंफर्म होता है लाइफ प्रोसेसेस पूछा जाता है। कुछ स्कूल के महान व्यक्ति होते हैं, ओके, जो डायरेक्टली रिप्रोडक्शन, अ, पूछ लेते हैं, बट बहुत रेयर केसेस में, ओके। तो लाइफ प्रोसेस यूजुअली आप लोगों को आता ही है आपके हाफ ईयरली एग्जाम्स में। तो अगर आपको सिलेबस मिल चुका है तो वेरी गुड बच्चों, अगर नहीं मिला है तो लाइफ प्रोसेस के पीछे लग जाओ। कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन थोड़ा स्केप्टिकल होता है, अगेन मैं बोल रहा हूँ ना, स्केप्टिकल क्यों कह रहा हूँ कि कुछ स्कूल्स क्या करते हैं, अब लाइफ प्रोसेस एक बहुत ही ह्यूज और लेंदी टॉपिक है, ओके, तो ये लेंदी टॉपिक, अ, को पढ़ने के लिए उसके अंदर से क्वेश्चंस बहुत सारे निकाल सकते हैं, इसलिए सिर्फ लाइफ प्रोसेस देते थे हाफ ईयरली में। कुछ कुछ स्कूल्स दो चैप्टर देना है, बिकॉज 50% सिलेबस है, तो कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन भी वहां पे रख देते हैं। यूजुअली, यूजुअली रिप्रोडक्शन नहीं पूछा जाता। कुछ महान स्कूल्स होते हैं, मैं अभी हमेशा बोलता हूँ, ओके, जो, अ, लाइफ प्रोसेस से पहले control and coordination, sorry what we से रिप्रोडक्शन पूछ लेते हैं, तो वहां की मैं बात ही नहीं कर रहा हूं। अगर है तो आप उसके अकॉर्डिंगली भी प्रिपेयर कर सकते हो। कैसे करना है वो मैं बताऊंगा। That steps, दो steps would be common for all of the topics बच्चों, बट अगेन मैं पहले हम लोग सिलेबस डिस्कशन कर रहे हैं। अब नेचुरल फेनोमिना तो कंफर्म होता ही है बच्चों, for half yearly natural phenomena पूरा आता है फिजिक्स में से। फिजिक्स के दो पार्ट है, राइट, एक नेचुरल फेनोमिना आपका, एक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट है। तो लाइट एंड ह्यूमन आई आता है बच्चों, इसमें से लाइट एंड ह्यूमन आई आता ही है आप लोगों को, ठीक है। नेक्स्ट रही बात बच्चों इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट के बारे में, तो यूजुअली हाफ ईयरली में ये चैप्टर्स नहीं होते। अच्छा, आप वीडियो को पॉज करके ना ये भी मुझे बता देना प्लीज कि आपके सिलेबस में आ, क्या दिया है स्कूल ने हाफ ईयरली में। कुछ कुछ स्कूल सेवेंटी सेवेंटी परसेंट सिलेबस करवा देते हैं हाफ ईयरली में, तो अगर आपके साथ भी ऐसा हुआ है तो कमेंट में लिख के बताना, थोड़ी नाइंसाफी है बट चलता है। <laughs> ओके, तो कमेंट में लिख के बताना बच्चों कि कौन से चैप्टर दिए गए यूजुअली। अभी जैसे मैंने कुछ लाइव लेक्चर्स लिए थे तो उसमें बच्चे बोल रहे थे कि सर हमें, अ, इलेक्ट्रिसिटी पूछ रहे हैं, ओके, पहले ही लाइट कराया भी नहीं और इलेक्ट्रिसिटी का क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो ये थोड़ा नहीं आता है यूजुअली, बट अगर पूछ रहे हो तो मुझे कमेंट में आप लोग लिख के बता देना, ठीक है। सो, अ, एक मैं समराइज कर देता हूँ बच्चों कौन से कौन से चैप्टर यूजुअली आपके हाफ ईयरली में आते ही है। That is chemical, uh, reactions and equation, acid base and salt, metals and non metals, life process, control and coordination, light and human eye, ठीक है। So these are the topics जो आते ही है। अब बच्चे पूछे सर नेचुरल रिसोर्सेस ये वाला, तो this is again sceptical, okay, school के चॉइस के ऊपर होता है। देखो half yearly is little bit sceptical cause ये उनके हाथ में होता है, बोर्ड्स उनके हाथ में नहीं होता, तो थोड़ी कसर निकालनी होती है तो हाफ ईयरली एंड जो प्री बोर्ड्स होते हैं उसमें ले लेते हैं, ओके, सब कुछ कसर वहीं पे निकाल लेते हैं, ठीक है। तो बेटर ये होता है बच्चों कि आप प्रिपरेशन करो जो हर साल का पैटर्न चल रहा है। आप लोगों को बेटर ये मैं बोलता हूँ हमेशा जाके अपने ना स्कूल के पिछले साल के हाफ ईयरली पेपर्स जो लाइब्रेरी में यूजुअली रखते हैं चेक करो कौन से टॉपिक्स को यूजुअली, अ, उन्होंने दिया है दो तीन सालों में, ओके, बट यही चैप्टर्स होते हैं बच्चों, इतना तो कंफर्म है, ठीक है। अब पढ़ना कैसे है, क्या करना है हाफ ईयरली में अच्छा स्कोर करने के लिए, तो सबसे पहला पॉइंट, अ, जो कि मैं हमेशा कहता हूं, ओके, एंड, अ, कहता रहूंगा हमेशा बच्चों कि अगर आप लोगों को, अगर आप लोगों को प्रिपरेशन करना है अलग लेवल पर, ओके, और आपको अच्छा स्कोर करना है, भले वो बोर्ड्स की बात हो, प्री बोर्ड्स की बात हो, या फिर वो बात हो आपके हाफ ईयरली की, तो आपको एनसीईआरटी को बिल्कुल इग्नोर नहीं करना है। एनसीईआरटी is your god बच्चों फॉर योर मार्क्स. मार्क्स के लिए मैं बोलूँगा यस, एनसीईआरटी इज समथिंग जो आपको भर भर के मार्क्स देके जाएगा अगर आपने एनसीईआरटी से अच्छे से किया। अब एनसीईआरटी में दो, अ, चीजें आती है बच्चों, एनसीईआरटी पब्लिकेशन के दो चीजें होती है। पहला होता है बच्चों साइंस का टेक्स्ट बुक, दूसरा होता है बच्चों एग्जाम्पलर प्रॉब्लम्स, मतलब एग्जाम्पलर क्वेश्चंस। तो एनसीईआरटी अच्छे से करना है, एनसीईआरटी को सॉल्व करना है, एनसीईआरटी के सब कॉन्सेप्ट आते हैं कि नहीं आपको वो देखना है, हर एक कॉन्सेप्ट आपको आना ही चाहिए, ठीक है। अब बच्चे बोलते हैं सर मैं तो रेफरेंस बुक से प्रिपरेशन कर रहा हूँ, वेरी गुड, ओके, बट मैं बताऊं ना, आ, आप किसी भी टॉपर को पूछ लो या फिर आप किसी भी पेपर उठा के देख लो, रेफरेंस बुक से चीजें नहीं आती बच्चों, ओके। सिंपल लॉजिक है, आप पीवाईक्यूज उठा के देख लो तो रेफरेंस बुक से बच्चे प्रिपरेशन करने के लिए यूज कर सकते हैं, हाँ कर सकते हैं, बट क्या, आ, उससे क्वेश्चंस आ रहे हैं? नहीं, ओके। आपको एनसीईआरटी को मेन फोकस रखना है, आएंगे तो भी बहुत कम, ओके। तो पहला फोकस आपका एनसीईआरटी पे होना चाहिए। एनसीईआरटी पब्लिकेशन के दोनों ही चीजें, एग्जाम्पलर है और साइंस टेक्स्ट बुक है। बहुत लोग एनसीईआरटी के नाम पे सिर्फ एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक करके जाते हैं, नहीं, एनसीईआरटी अगर मैं कह रहा हूं इसका मतलब है एग्जाम्पलर प्रॉब्लम्स भी होने चाहिए उसमें, एनसीईआरटी क्वेश्चंस भी होना चाहिए। अब एनसीईआरटी क्वेश्चंस में क्या-क्या होना चाहिए सर? एनसीईआरटी क्वेश्चन जब भी आप कर रहे हो तो दो चीजों पे प्लीज ध्यान देना, okay. First would be exercise questions जो आपके वेरी एंड पर होते हैं। अभी जैसे आपका ये चैप्टर खत्म हो रहा है तो आपको एक्सरसाइज क्वेश्चंस कहां पे देखने मिलेंगे बच्चों? एंड पे, यहां पे आपके एक्सरसाइज क्वेश्चंस होते हैं, ओके। जब चैप्टर खत्म हो जाता है वहां पे एंड में आप लोगों को क्वेश्चंस देखने मिलते हैं, एक्सरसाइज क्वेश्चंस। लेकिन और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिसको इग्नोर करते हैं बच्चे नॉर्मली, वो है इंटेक्स्ट क्वेश्चंस। अब इंटेक्स्ट क्वेश्चंस बच्चों कॉन्सेप्ट के, अ, रिगार्डिंग होते हैं। जैसे एक कॉन्सेप्ट अगर आपका कवर हो रहा है, ओके, तो कॉन्सेप्ट के बाद आने वाले क्वेश्चंस को हम लोग इंटेक्स्ट क्वेश्चंस कहते हैं। फिर एक कॉन्सेप्ट होगा, ओके, फिर उसके रिगार्डिंग क्वेश्चन, एंड ये, ये पैटर्न रिपीट होता रहेगा, कॉन्सेप्ट क्वेश्चन, कॉन्सेप्ट क्वेश्चन। तो आप लोगों को हर कॉन्सेप्ट के बेसिस पर भी क्वेश्चन जो इंटेक्स्ट क्वेश्चंस होता है वो करना है। मतलब एनसीईआरटी करने का मतलब सिर्फ एनसीईआरटी के, अ, क्वेश्चंस को देखना नहीं होता या फिर उसके कॉन्सेप्ट्स को देखना नहीं होता, आपको उसके क्वेश्चंस भी सॉल्व करने हैं, आपको एक्सरसाइज क्वेश्चन सॉल्व करना है, आपको इंटेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करना है, ओके। तो एक्सरसाइज क्वेश्चंस और इंटेक्स्ट क्वेश्चंस के तरफ ज्यादा जाओ, आप एग्जाम्पलर क्वेश्चंस की तरफ ज्यादा जाओ। ये तीन चीजें तो करना ही है, एक्सरसाइज, इंटेक्स्ट और एग्जाम्पलर। देन उसके बाद में टाइम बचता है तो go for, uh, any reference book, आपकी मर्जी, ओके। मैं तो नहीं कहता नॉर्मली, इतना कर लोगे तो मैक्सिमम चीजें आप यहीं से स्कोर कर जाते हो, ठीक है। अगर मैं बोलूँ ना आपके पास तीन दिन बचे हैं ना सिर्फ साइंस प्रिपेयर करने के लिए, अगर आपके कॉन्सेप्ट्स अच्छे से प्रिपेयर्ड है पहले से, क्वेश्चन आंसर्स आप लास्ट तीन दिन में भी कर सकते हो, क्योंकि आपको करना तीन ही चीज है। फिर से मैं बता रहा हूं, exercise question, in text questions and then बच्चों एग्जाम्पलर, ओके, एंड देन एग्जाम्पलर आप लोगों को करना है, ठीक है। ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज पे ध्यान देना, ओके। तो आपका ना एक टू डू लिस्ट बनाओ जिसमें आपको ये तीन चीज का चेकलिस्ट बनाना है हर चैप्टर के हिसाब से। जैसे फॉर एग्जांपल मैं ना अभी लाइट चैप्टर करने बैठ रहा हूँ, ठीक है। तो लाइट चैप्टर में मैं क्या करूंगा, एक टू डू लिस्ट बनाऊंगा, बॉक्स बनाऊंगा तीन, ओके। चेकलिस्ट बना लिया मैंने और इस चेकलिस्ट में मैंने लिखा है एनसीईआरटी, एनसीईआरटी और एनसीईआरटी। सर तीनों में एनसीईआरटी क्यों लिखा? बस तीन चीजें करनी है ना। पहला एक्सरसाइज क्वेश्चन, दूसरा इंटेक्स्ट क्वेश्चंस, तीसरा एग्जाम्पलर क्वेश्चंस। तो क्वेश्चन का प्रिपरेशन करने के लिए आप लोगों को इतना ही चाहिए। और जैसे जैसे एक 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 कंप्लीट होते जाए बच्चों, उसके ऊपर टिक मार्क करो, इसका भी डन, इसका भी डन, इसका भी डन। ये जब डन हो गया ना, आपका मैक्सिमम प्रिपरेशन खत्म हो गया वहीं पे। यस यस यस, इतना ही, ठीक है। अब उसके बाद आता है बच्चों की नहीं सर मुझे और थोड़ा करना है प्रिपरेशन, मेरे दिमाग में और सारी चीजें हैं, तो बच्चा करो ना, पीवाईक्यू करो। फिर भी मैं रेफरेंस बुक का नाम नहीं ले रहा हूँ, देख रहे हो, पीवाईक्यूज करो। सर पीवाईक्यूज कहाँ से मिलेगा? अरे बेटा चैप्टर वाइज पीवाईक्यूज आपको इंटरनेट पे कहीं पे भी मिल जाएगा। ओके, चैप्टर वाइज अगर आप पीवाईक्यू करने जा रहे हो तो आपको कहीं पे भी चैप्टर वाइज मिल जाएगा। तो जो चैप्टर है बच्चों, उन चैप्टर के बेसिस पर आप लोगों को पीवाईक्यूज करना है। क्या करना है? Chapter wise, chapter wise PYQ होता है। ओके, तो चैप्टर वाइज ले लो, जो हाफ ईयर का सिलेबस होगा उस सिलेबस के रिलेटेड जो भी चैप्टर वाइज क्वेश्चंस है उनके पीवाईक्यूज कंप्लीट करो। जिनको नहीं पता व्हाट इज पीवाईक्यू, कुछ बच्चे नए होंगे मे बी, इन्हें बोलते हैं बच्चों प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। ओके, तो लास्ट पांच साल के जो क्वेश्चंस होते हैं या तीन साल भी अगर आप कर लो हाफ ईयर लिख ले, इट इज सफिशिएंट। और इसमें ना एक छोटा सा हैक मैं बताता हूँ बच्चों कि हमेशा अपने स्कूल के अगर एग्जाम है, कोई भी स्कूल एग्जाम है, भले वो प्री बोर्ड हो, भले वो बोर्ड्स, सॉरी बोर्ड्स नहीं बोलूँ, <laughs> आपके हाफ ईयरली हो, तो वहां पे ना आपके स्कूल के लाइब्रेरी में ये पड़ा होता है और वो स्कूल का होता है, स्कूल का पीवाईक्यू होता है, स्कूल का पीवाईक्यू मतलब स्कूल में जो एक्चुअली क्वेश्चंस हुए, अगर आपके स्कूल बहुत अच्छी है तो यूजुअली स्कूल्स ना लाइब्रेरी में अपने क्वेश्चन पेपर्स रख देते हैं, तो आपके लाइब्रेरियन को जाके पूछ सकते हो आप कि सर क्या क्वेश्चन पेपर्स है अवेलेबल, अगर है तो वेरी गुड, आप वो स्कूल के देख लो, बिकॉज बहुत बार मेहनत भी नहीं करते टीचर्स। ओके, जो पहले के पीवाईक्यूज है उसको स्कैन करके जस्ट उसमें एक दो क्वेश्चन एडिट करके, ओके, तो मैक्सिमम टाइम्स आपके क्वेश्चंस तो रिपीट ही हो जाते हैं, ठीक है, पीवाईक्यूज के, हाँ वो अगर चैप्टर डिलीटेड ना हो तो। सो, uh, एक ये सिंपल सा हैक है कि आप इसके थ्रू भी कर सकते हो, ठीक है। तो पीवाईक्यूज यूजुअली आप लोगों को प्रिपेयर करना ज्यादा अच्छा है, ठीक है। तो अपने स्कूल के प्रेफर्ड पीवाईक्यू यूज करो तो भी चलेगा, सैंपल क्वेश्चंस यूज करो तो भी चलेगा, लेकिन पहले आप लोग एनसीईआरटी कंप्लीट करो, तीन चीजें एनसीईआरटी के तीन पिलर्स कंप्लीट करके देन फोर्थ पिलर होगा पीवाईक्यू, ओके। इसके बाद में एकदम एंड में, ओके, जब आपने पीवाईक्यू कर लिया, आपको सैंपल क्वेश्चन समझ में आ रहा है, आपका एनसीईआरटी पूरा हो गया है, then you can go for what we say reference books. वो भी नहीं करो तो भी चलेगा, मैं फिर से बोल रहा हूँ, ठीक है, आप जा सकते हो रेफरेंस बुक्स के लिए, कोई बात नहीं है, ओके। याद रखना रेफरेंस बुक्स से सिर्फ पब्लिकेशन का फायदा हो रहा है, ठीक है, उस केस में आपका फायदा तब होगा जब आप मेहनत करोगे तो, ठीक है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ reference books are bad, very those are very good, लेकिन अगर आप स्कूल प्रिपरेशन कर रहे हो, क्वेश्चन आंसर्स का प्रिपरेशन कर रहे हो, तो रेफरेंस बुक्स का ना एक्चुअली लॉजिक ही नहीं रहता वहां पे। रेफरेंस क्या होता है कि आपने कॉन्सेप्ट समझा, उसको और अच्छे से पढ़ना है आपको, तो you are going for some reference. जब आपको समझ गया कॉन्सेप्ट तो क्यों ही जाना है, ठीक है। हाँ, कॉन्सेप्ट प्रिपरेशन के लिए रेफरेंसेस बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे अच्छे रेफरेंस बुक्स है आपके पास, बट अगर मैं बोलूँ एग्जाम प्रिपरेशन के लिए तो stick with NCERT and PYQ, ठीक है, short and simple, right. So आज से स्टार्ट कर दो, एक डे 1, डे 2, डे 3, ऐसे डे 4 ऐसे लिखते चलो। और अगर आपको कंसिस्टेंसी मेंटेन करने में दिक्कत आ रही है तो अपना इस वीडियो के कमेंट में डे 1 लिखो कि आज मैंने ये चैप्टर किया, उसके एनसीईआरटी कंप्लीट किया, और ना इसी वीडियो पे बार बार आके लिखते जाओ जब भी अभी टाइम मिले, जस्ट, जस्ट, अ, आपके लिए कि आप हर टाइम कंसिस्टेंसी मेंटेन कर रहे हो। इससे मुझे भी पता चलेगा कि आप कंसिस्टेंट हो और इससे आपको भी पता चलेगा कि आप कंसिस्टेंट हो, राइट। तो आई होप बच्चों, अ, ये सारी चीजें आप लोगों को समझ में आई होगी। अब मैं अगर आप लोगों को बोलूं बच्चों कि अगर आपने अभी तक ओके हमारे लाइव लेक्चर्स नहीं देखे, अगर आप देखना चाहते हो, ओके, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि बैचेस कल से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, अगर आप मेरे लाइव लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो फॉर class 9 मेरे जो लाइव लेक्चर्स होते हैं बच्चों, those are from Monday to Friday at 4 P M in the afternoon, right. And class 10 के जो मेरे लाइव लेक्चर्स होते हैं बच्चों, जो कि ऐप पर हो रहे हैं, those will be Monday to Friday again at 5 P M, okay. Daily आपके लाइव क्लासेस होते हैं बच्चों। Even you can download the Embibe, uh, virtual learning app बच्चों, ओके, वर्चुअल लैब एक्सपीरियंस है, घर बैठे बैठे आप अपने प्रैक्टिकल्स का, uh, सॉल्यूशन देख सकते हो, आप स्टेप बाय स्टेप प्रैक्टिकल्स कर सकते हो वर्चुअली। एंड, uh, वाइवा के क्वेश्चंस का प्रिपरेशन, उसमें ए आई इनबिल्ट है बच्चों, जिसके थ्रू आप लोगों को क्वेश्चन मिलते हैं इवेल्यूशन मॉड्यूल के थ्रू। एंड अगर आपको ना, जैसे गूगल लेंस आपने देखा ही होगा, राइट, ओके, तो एजुकेशनल कौन सा लेंस है, Embibe lens, okay, you can use the Embibe lens बच्चों। आपको जस्ट स्कैन करना है, जो भी आपको पेज नहीं समझ में आ रहा है उसके रिलेटेड कीवर्ड्स आएंगे, उन कीवर्ड्स पे क्लिक करने पे बच्चों आपको उसके रिलेटेड वीडियोस एंड जो भी कंटेंट है आप लोगों को यहीं पे मिल जाएगा। तो आप लोगों को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है बच्चों, आप सिंपली क्या कर सकते हो, अ, डाउनलोड कर सकते हो आपको and you can start using it. And अगर आपने अभी तक हमारे टीजी ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो बच्चों आप लोग टीजी ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो। It is T dot me slash Embibe C B S E K ten. And आप डाउट रेजोल्यूशन ग्रुप है बच्चों twenty four by seven A I powered, अ, बच्चों आप लोगों को डाउट रेजोल्यूशन ग्रुप देखने मिले हैं, जिसमें आप क्वेश्चन डालते बराबर आप लोगों को उसके सॉल्यूशंस देखने मिले हैं, भले आपको रात को 2 बजे क्यों ना, अ, बैठे बैठे क्वेश्चन आ जाए, तो आप यहाँ से वो पिक कर सकते हो। तो आई रिकमेंड बच्चों, अगर आपने डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर लो ऐप्स, और अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो इन दोनों ही ऐप पर आप लोग हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, take care, this Akshay Upadhyay signing off, bye bye.
Keep imbibing. We believe.